Assalamualaikum everyone, I hope you all are doing great. This is me Esha Chohan. Welcome back to my YouTube channel. अच्छा तो I am back with another review video. आज की वीडियो में हम एक Sunscreen का Review करेंगे।
अच्छा
जिस Sunscreen की मैं बात कर रही हूँ वो है Whitening एसेंस की Sunscreen. टाइम ज़ाया किए बगैर जल्दी से इसकी पैकेजिंग देख लेते हैं। अच्छा Sunscreen जो है वो मुझे इस बॉक्स में रिसीव हुई थी। बहुत प्यारा क्यूट सा बॉक्स है। एज you can see इस पे हेलो लिखा हुआ है। इसको ओपन करें तो अंदर एक Sunscreen पड़ी हुई है जिसका आज हम Review करेंगे।
उस
उसके अलावा इधर मेंशन किया हुआ है इन्होंने कि you deserve this, लेकिन आप लोगों को मेरा Review देखने के बाद पता लगेगा कि वाकई में आप इसको डिज़र्व करते हैं या नहीं। अच्छा तो इस तरह की इसकी ट्यूब शेप में पैकेजिंग है। क्वान्टिटी जो है इसकी फिफ्टी एम एल है। प्राइस जो है, प्राइस इसकी ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है, लेकिन मैंने भी इसको सेल पे लिया था और अभी भी इस पर रमज़ान की सेल लगी हुई है। मेरा कंप्लीट Review देखने के बाद अगर आपको लगे कि आपको ये Sunscreen बाय करनी है तो I suggest आप भी सेल में ही बाय करें। सेल में काफ़ी अफोर्डेबल पड़ जाती है, वैसे ये अफोर्डेबल Sunscreen नहीं है। अच्छा वीडियो को आगे करने से पहले सब आप लोग जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आधे से ज़्यादा लोग मेरी वीडियोस ऐसे ही देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं कर रहे, जो कि बहुत गलत बात है, ठीक है। जल्दी से वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा Spf जो है इसमें सिक्सटी प्लस है, जो कि Sun protection के लिए इनफ होता है। उसके अलावा ये एक हाइब्रिड Sunscreen है, जिसका मतलब इसमें बहुत यू वी ए और यू वी बी फिल्टर्स मौजूद हैं। अच्छा थोड़ा सा इसके इंग्रेडिएंट्स को देखें तो इसके इंग्रेडिएंट्स में अल्फा आर्ब्यूटिन, ग्लूटाथायोन भी है, उसके अलावा लिकोराइस भी है, जो कि मतलब ब्राइटनिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो ये इंग्रेडिएंट्स भी इसमें इंक्लूड हैं और इधर इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है कि ये Sunscreen प्रोटेक्ट करने के साथ साथ आपकी स्किन फेयरनेस को इन्हेंस भी करती है, विच इज़ एक्चुअली ट्रू. जब मैं इसको लगाती हूँ तब भी मेरी स्किन फेयर फेयर सी, मतलब वाइट कास्ट नहीं देता, पर आपकी स्किन एक नीट सी लग रही होती है।
अच्छा।
अच्छा, अब जल्दी से बात कर लेते हैं इसके गुड पॉइंट्स क्या हैं और इसके कुछ बैड पॉइंट्स भी हैं, ठीक है। तो वीडियो आप लोगों ने एंड तक देखनी है। सबसे पहले हम इसके गुड पॉइंट्स की बात करते हैं। अच्छा, जैसे ये क्लेम करते हैं कि ये ऑयल और स्वेट फ्री Sunscreen है, तो ये क्लेम इनका बिल्कुल सही है। इसको लगाने के बाद ना ही ऑयल आता है ना ही पसीना आता है, ठीक है। जितना आपके फेस पे पहले ऑयल या पसीना आता है उतना तो आएगा, ये नहीं कि बिल्कुल भी नहीं आएगा, ऐसे नहीं होगा, ठीक है। ये नहीं होगा कि बहुत ज़्यादा ऑयल आने लग गया है या पसीना आने लग गया है। उसके अलावा ये नॉन ग्रीसी भी है, ठीक है। बिल्कुल भी आपके फेस को हैवी नहीं फील करवाती ये Sunscreen. जिस तरह अक्सर Sunscreen लगाने के बाद आपको ना हैवी हैवी सा फील होने लग जाता है, इसके साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। उसके अलावा ये लाइट वेट सी Sunscreen है, जिस तरह मैंने अभी बताया ये हैवी नहीं फील करवाती। उसके अलावा इसकी मैट फिनिश आती है और ये बिल्कुल भी आइज़ में भी इरिटेट नहीं होती। अक्सर Sunscreen लगाने के बाद आंखों से पानी आने लग जाता है, इसके साथ बिल्कुल भी ऐसे नहीं होता। उसके अलावा इसमें फ्रेगरेंस भी बिल्कुल भी नहीं है, वही जो इसकी नेचुरल जो होती है Sunscreen की फ्रेगरेंस वो इसमें है और कोई भी ऐड नहीं की गई फ्रेगरेंस इसमें। अब इसका टेक्सचर देख लेते हैं तो इसका लोशन लाइक टेक्सचर है, इजीली स्प्रेड हो जाता है, बिल्कुल लोशन की तरह है, थिक क्रीमी नहीं है, लोशन लाइक है, रनी सा टेक्सचर है इसका।
अच्छा, अब बात कर लेते हैं इसके बैड पॉइंट की। सबसे पहले तो इसका जो पॉइंट जो मुझे नहीं अच्छा लगा वो ये कि ये एब्जॉर्ब जल्दी से नहीं होती स्किन में, काफ़ी टाइम लेती है इसको जो है एब्जॉर्ब करना, स्किन में लगाना मुश्किल है। वैसे तो Sunscreens मोस्टली जो है वो एब्जॉर्ब होने में टाइम ही लेती हैं, लेकिन इसकी ये चीज़ मुझे नहीं अच्छी लगती, काफ़ी टाइम लगता है आपको इसको ऐसे ऐसे ब्लेंड करने में कि ये आपकी स्किन में लग जाए। दूसरी जो मेन इसकी चीज़ है जो मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी वो ये कि ये पील करती है। आप इसको लगाएंगे ना, मैं इसको मैंने इसको टू फिंगर रूल के अकॉर्डिंग यूज़ किया है, ठीक है। उस अगर क्वांटिटी में आप ले रहे हैं टू फिंगर रूल्स जितनी आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो ये पील करेगी। अगर मैं बोलूँ ना कि मैंने इसको दस दफ़ा यूज़ किया तो दस में से सात दफ़ा ये पील किया है इसने। मैंने इसको डिफरेंट मॉइस्चराइज़र्स के साथ यूज़ किया, डिफरेंट टेक्निक्स के साथ यूज़ किया कि थोड़ी देर में अगर इसको लगा रहने दूँ शायद फिर ना करे, या फ़ौरन से ब्लेंड करूँ तो ना करे, तो इस तरह मैंने इसको यूज़ किया है। ये उस सूरत में कम पिल करती है जब मैं इसको फ़ौरन से ब्लेंड कर लूँ। लाइक मैंने पहले पूरे फेस पे इसको स्प्रेड किया है, उसके एक या दो सेकंड बाद ही मैं इसको ना फ़ौरन से ब्लेंड करने लग जाऊँ तो ये हो जाती है। लेकिन फिर भी ये आपके अपर लिप्स पे, आईब्रो वाली साइड पे, साइड पे जो बाल होते हैं हमारे साइड तो ज़्यादा बाल होते हैं, इन जगहों पे ये अच्छे से ब्लेंड नहीं होती। अगर मैं कहूँ कि फ़ौरन से लगाने के बाद ये पील कर नहीं करती, लेकिन वहाँ पे पता लग रहा होता है कि आपने कोई वाइट वाइट सी चीज़ लगाई हुई है, जो कि पास से देखने में ना बहुत वियर्ड लगती है। दूर से नहीं पता लग रहा होता, लेकिन पास से जब आप देखें या कोई आपको देखे तो अजीब वाइट वाइट सी आपकी अपर लिप्स वाली साइड पे या आईब्रोज वाली साइड पे आपको ना देखने को मिल रही होगी। उसके अलावा इसकी जो लोशन लाइक कंसिस्टेंसी है ना, उसका एक नुकसान ये है कि अगर आप जल्दी से इसको खोलते हैं ना ऐसे नीचे करके, तो अक्सर वो लोशन लाइक जो इसका टेक्सचर है वो फ़ौरन से बाहर को आने की करता है, तो वो अक्सर इस तरह गिर जाता है। बाकी ये है कि आप एहतियात से करें तो नहीं गिरेगा। उसके अलावा ये जो है बिल्कुल मैट फिनिश देता है आपको, तो ये ड्राई स्किन वालों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। ऑयली, एक्स्ट्रा ऑयली जिनकी स्किन है वो इसको यूज़ कर सकते हैं। और समर्स के लिए ये अच्छा है क्योंकि ये मैट फिनिश देता है, समर्स के लिए बल्कि ज़्यादा अच्छा है। और विंटर्स में अगर यूज़ करें तो आपको एक अच्छा थिक मॉइस्चराइज़र इसके नीचे चाहिए होगा, वरना ये अजीब ड्राई ड्राई सी ना आपको फील करवाएगा। उसके अलावा मैंने इसको री एप्लीकेशन के लिए भी यूज़ किया है, तो री अप्लाई भी अच्छे से हो जाता है। बस वही आपको थोड़ी सी ट्रिक आनी चाहिए कि आपने इसको ब्लेंड ना किस तरह करना है कि ये पिल ना करे बिल्कुल भी। उसके अलावा ये मेकअप के नीचे मैंने इसको नहीं यूज़ किया क्योंकि वो यही इसका सीन है कि ये ड्राई ड्राई स्किन को बहुत ज़्यादा कर देता है, हालांकि मेरी कम्बिनेशन स्किन है तो मेकअप ऐसे खिंचा खिंचा सा फील ना हो, तो मैंने इस वजह से इसको मेकअप के नीचे ट्राई ही नहीं किया। अच्छा, I guess मैंने सारे पॉइंट्स बता दिए हैं इसके, जो चीज़ मुझे अच्छी लगी इसके बारे में वो भी मैंने बता दी है, जो मुझे नहीं अच्छी लगी वो भी बता दी है। ओवरऑल मैं कहूँगी कि मुझे ना ये इतनी ज़्यादा बुरी लगी है, ना ये इतनी ज़्यादा अच्छी लगी है। इसकी जो बेस्ट बात है कि ये मैट फिनिश देती है, वो अच्छी है ना, इसमें ज़्यादा इसके इसको लगाने के बाद ऑयल आता है ना, ना पसीना आता है, ये चीज़ अच्छी बात है। पर जो ये पिल करती है ना तो मतलब यूज़ करने में उतना मज़ा नहीं आता जितना एक Sunscreen को यूज़ करने में आता है। तो मैंने जो है आप लोगों को बता दिया, अब ये आपके ऊपर है कि आपको ये लेनी है या नहीं लेनी, आपके स्किन पे कैसे जाएगी, तो ये अब आप लोगों के ऊपर है। बाकी ये मेरा ऑनेस्ट Review था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और सब्सक्राइब सबने लाजमी करना है ताकि ऐसे आपको और ऑनेस्ट रिव्यूज़ मिलते रहें। सो, मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।